इस वक्त मौजूद हैं नगर के वरिष्ठ अधिवक्ता सारिक एडवोकेट। वकील साहब, जानना चाह रहा हूँ, नवाबगंज में एक मामला चल रहा है सब्जी मंडी की बिक्री का, तो ये मामला आपकी जानकारी में होगा?
मैंने आपके चैनल के माध्यम से ही और अखबारों में भी और वैसे भी मैं जब कचहरी बैठता हूँ तो काफ़ी सारे लोगों में आपस में चर्चा करते हुए मैंने सुना है कि जो हमारे यहाँ नवाबगंज में बहुत पुरानी, मेरे होश से भी पुरानी, जब से मुझे होश है मैंने देखा वहाँ सब्ज़ी मंडी लगती है, उस जो सब्ज़ी मंडी की जगह है उसका किन्हीं लोगों ने बैनामा करा लिया है और उसको बिक्री करने के लिए, आर्थिक लाभ लेने के लिए, उसको खाली कराने के लिए प्रयासरत हैं। ये मेरी चर्चा में मैंने सुना।
फिलहाल आपको बता दूँ मैं, इस मामले में अभी तक तीन दावेदार सामने आए हैं, जिसमें ठाकुर जी महाराज समिति की तरफ से प्रेम प्रकाश रस्तोगी जी हैं, दूसरे सियाराम बागी हैं, सुरेश गुप्ता जी हैं। ये तीनों लोगों के अपने अपने दावे हैं कि ये जगह उनकी है। तो वहीं पर एक राजेंद्र कुमार हैं, उनके बेटे अभिषेक ने कुछ बैनामा करा दिए। बाद में तहसीलदार का एक आदेश आता है जिसमें धारा अड़तीस के तहत कार्रवाई के निर्देश दिए गए हैं। तो वकील साहब, जानना चाह रहा हूँ ये धारा अड़तीस क्या होती है?
ऐसा है, देखिए, मैं मुकदमे के किसी भी पॉइंट पे इसलिए बात नहीं करना चाहूँगा क्योंकि बड़ा मामला है और तहसीलदार साहब ने धारा अड़तीस में अगर आदेश दिया है तो वो आदेश भी मेरे सामने नहीं है। लेकिन मैं इतना बता सकता हूँ आपको कि जब शासन और प्रशासन के संज्ञान में ऐसे मामले होते हैं तो अगर लोकतंत्र के मजबूत चार स्तंभों में से एक स्तंभ तो आप हो, पत्रकारिता, जो आप सही मामले को जनता के सामने रख कर जनमानस को अपनी निष्ठापूर्वक कार्य करते हुए सामने ला रहे हैं। दूसरा जो सबसे मेन है वो न्यायपालिका है। यदि न्यायपालिका में तहसीलदार महोदय ने अगर धारा अड़तीस में कोई आदेश पारित किया है और उस आदेश का पालन ना करते हुए किन्हीं लोगों ने उस भूमि का गलत तरीके से बगैर उनका नाम आए या बगैर उनका अपना कोई पक्ष रखे उन्होंने उसका बैनामा कर दिया है, तो ये धोखाधड़ी में आता है और इसमें शासन प्रशासन और जो भी इसमें दावेदार हैं तो इसके लिए फिर कानून कहीं शांत नहीं बैठता है। अगर किसी ने गलत बैनामे किए हैं, उनका नाम नहीं है उसमें, और अगर और भी दावेदार हैं, उनका पक्ष मजबूत है, अगर उनके पास दस्तावेजी साक्ष्य हैं, तो इसमें उन लोगों के खिलाफ बिल्कुल जांच होगी और अगर जांच में वो लोग दोषी पाए गए तो निश्चित रूप से चार सौ बीसी, चार सौ सड़सठ, अड़सठ, इकहत्तर जो भी तहरीर के अनुसार जो भी जांच के बाद में जो भी उन लोगों के ऊपर धाराएं बनेंगी उसमें वो लोग जेल जाएंगे और निश्चित रूप से जो आर्थिक लाभ लेने के लिए भूमाफिया सक्रिय हुए हैं उन लोगों के खिलाफ ऐसी कार्रवाई शासन प्रशासन को करनी भी चाहिए। और मैं तो सही बात यह है कि जो सब्जी मंडी में बैठने वाले लोग हैं, कोई बहुत धनाढ्य लोग नहीं होते हैं वो, हम आप भी जानते हैं, जो लोग बारिश में, लू में, जाड़ों में उस पन्नी के नीचे बैठ के हज़ार पाँच सौ रुपये की सब्जी बेचते हैं, उन लोगों को जो लोग उनके व्यापार से और उनकी एक तरीके से रोजी रोटी कमाने के जो ज़रिया है उससे हटाना चाहते हैं, चाहे वो कोई भी लोग हों, वो लोग उन लोगों के खिलाफ शासन प्रशासन को ज़रूर सख्त से सख्त कार्रवाई करनी चाहिए और ऐसे लोगों पे एक्शन लेना चाहिए।
फिलहाल पूरी विधानसभा में, पूरे नगर में ये चर्चाएँ चल रही हैं कि जो भूमाफिया हैं, जो षड्यंत्रकारी लोग हैं, वो अपनी गोटियाँ बिछाने में लगे हुए हैं, सेटिंग करने में लगे हुए हैं। कोई भी अगर आवाज़ उठा रहा है तो उससे सेटिंग कर रहे हैं। आज नगर पालिका जो चेयरमैन है उनके पति ने भी आरोप लगाया है कि उनके पास भी ये लोग ऑफर लेके पहुँचे कि मामला, इस मामले में आप ना आए और हमारी मदद करें। इस तरीक़ा से प्रेम प्रकाश रस्तोगी हैं, उनने, उनका भी यही आरोप है कि ये लोग हमारे पास भी आए, रुपया का लालच दिया, जान माल का खतरा बता रहे हैं। तो ये इस तरीक़ा से जो चल रहा है, क्या पुलिस को कार्रवाई करनी चाहिए इन लोगों के खिलाफ?
नहीं, पुलिस तो तभी कार्रवाई करेगी जब कोई एक पक्ष अपनी तरफ से एप्लीकेशन लेके और थाने में जाके अपने पूरे दस्तावेजी साक्ष्य के साथ में अपनी बात को रखेगा, तो निश्चित रूप से पुलिस उसमें एफआईआर दर्ज करके और इन्वेस्टिगेशन करेगी। और ये कोई पहला मामला नहीं है, आपने सुना होगा पहले भी काफ़ी सारा अखबारों में और आपके मीडिया के माध्यम से छाया रहा। एक यहाँ नवाबगंज में ही एक गाँव की सौ बीघा भूमि, कृषि भूमि जो कि वक्फुल औलाद थी, वो उनके विरासत में उन लोगों को मिल गई, तो लोगों ने उसमें बरेली से खतौनी में नाम खुरच के और उस पे से वो वक्फुल औलाद वाली बात हटा के और उसमें नए नाम इंदराज करा के और कुछ अपने दस्तावेज ऐसे पेश करके अपना नाम चढ़वाने का प्रयास किया था, जिसमें शासन की तरफ से उन लोगों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की गई और उन लोगों के ऊपर मुकदमे लिखे गए और जिन लोगों की वो भूमि थी आज भी उन्हीं के पास में है।
फिलहाल मेरा वही आपसे एक सवाल है, तथ्यों को छिपाकर अगर जालसाजी से कोई षड्यंत्र के तहत अगर बैनामा करवा लेता है या बैनामा लोगों को करता है उस जगह के, तो ऐसे लोगों पर कौन कौन सी धाराएं बनेंगी, एक बार फिर से बता दें।
देखिए, अगर कोई जालसाजी करके और बैनामा कराता है जिसकी भूमि वो नहीं है और उसके बाद भी वो अपने उस भूमि को अपना दिखाने के लिए कोई कूटरचित दस्तावेज बनाता है और बैनामा कर देता है, तो उसके खिलाफ 420, चार सौ सड़सठ, चार सौ अड़सठ, चार सौ इकहत्तर जैसी संगीन धाराओं में मुकदमा पंजीकृत होता है और विवेचना में जब ये तथ्य साबित हो जाते हैं तभी आरोप पत्र लगते हैं और ये लोग जेल जाते हैं और बहुत न्यायपालिका पर हमें पूर्ण विश्वास है।